और अब bhavishyavani में acharya indu prakash से जानिए कैसा रहेगा आपका आज का दिन।
नमस्कार, bhavishyavani में आपका स्वागत है। रोज के तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूं आपका भविष्य, आपके राशि का भविष्य बताने के लिए। आज आश्विन कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि और बुधवार का दिन है। सप्तमी तिथि आज पूरा दिन पार करके देर रात 2:06 तक रहेगी। उसके बाद अष्टमी तिथि लग जाएगी। आज सप्तमी श्राद्ध है, इसलिए दोपहर के समय सप्तमी तिथि वालों का श्राद्ध किया जाएगा। इसके अलावा आज दोपहर पहले 11:15 तक कृत्तिका नक्षत्र रहेगा। उसके बाद रोहिणी नक्षत्र लग जाएगा, जो कि पूरा दिन पूरी रात पार करके अगले दिन दोपहर 1:39 तक रहेगा। आज दोपहर 1:05 तक भद्रा रहेगी। ज्योतिष विज्ञान के अनुसार भद्रा अलग अलग 12 चंद्र राशियों के अनुसार तीनों लोक स्वर्ग, पृथ्वी और पाताल में घूमती रहती है। साथ ही आज शाम 6:16 तक हर्षण योग और दोपहर पहले 11:15 से रवि योग रहेगा। आगे हम इसी पर विस्तृत चर्चा करेंगे। दोस्तों, आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है। ज्योतिष के गणित पक्ष ने आकाशीय पिंडों के बीच बहने वाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के मूवमेंट को कैलकुलेट करके ये जान लिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा। आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की, यानी कि याई योग की। तो बता दूं कि आज ये योग नहीं बन रहा है। अब ये योग 13 सितंबर की सूर्योदय से दोपहर 1:33 तक रहेगा। इसके बाद बात करते हैं सर्वार्थ सिद्धि योग, यानी कि सारे काम बनाने वाले योग की। तो आज ये योग दोपहर पहले 11:15 से अगली सुबह सूर्योदय तक रहेगा। इस क्रम में आइए अब चर्चा करते हैं आज के शुभ मुहूर्त यानी कि फेवरेबल टाइम की। अगर आप किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो उसके लिए आज कोई अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 17 अक्टूबर की सुबह 6:24 से दोपहर पहले 11:51 तक रहेगा। आज नया बिजनेस शुरू करने के लिए कोई अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 19 अक्टूबर की सुबह 6:25 से 8:39 तक और सुबह 10:57 से दोपहर 2:08 तक रहेगा। अगर आप कोई कंस्ट्रक्शन शुरू करना चाहते हैं तो उसके लिए आज कोई अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 17 अक्टूबर की सुबह 6:24 से 8:47 तक और दोपहर पहले 11:05 से 11:51 तक रहेगा। किसी इंडस्ट्रियल इंस्टीट्यूशन में लेन देन करने के लिए आज कोई अच्छा मुहूर्त नहीं है। आज यह मुहूर्त 17 अक्टूबर की सुबह 6:24 से 8:47 तक और दोपहर पहले 11:05 से शाम 4:19 तक रहेगा।
आज सिजेरियन ऑपरेशन कराने के लिए कोई अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 16 अक्टूबर की रात 1:01 से 1:25 तक और रात 1:54 से अगली सुबह 6:24 तक रहेगा। अगर आप कोई जॉब ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए आज कोई अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 18 सितंबर की दोपहर 12:51 से शाम 4:46 तक और शाम 6:13 से रात 11:09 तक रहेगा। अगर आज कोई मेडिकल ट्रीटमेंट शुरू कराना चाहते हैं तो उसके लिए आज कोई अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 16 अक्टूबर की रात 1:01 से 1:25 तक और रात 1:54 से अगली सुबह 6:24 तक रहेगा। और अब बात आती है अशुभ समय की। आकाश में कभी कभी ग्रहों की मिलीजुली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड कुछ क्षणों के लिए नेगेटिव हो जाती है। इस अशुभ क्रांति साम्य से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है। इससे चारों तरफ नेगेटिविटी फैल जाती है। इस समय में कोई भी शुभ कार्य करने से सफलता नहीं मिलती। आज कोई अशुभ समय नहीं है। अब यह अशुभ समय 10 सितंबर की सुबह 4:54 पर रहेगा। वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी, लेकिन मेष, सिंह, धनु और कुंभ राशियां विशेष रूप से प्रभावित होंगी। ध्यान रहे, इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिनट बाद तक कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही एक बात और बता दूं कि काम शुरू करते वक्त राहुकाल का ध्यान रखना बेहद जरूरी है। राहुकाल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए। अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं। आज दिल्ली में राहुकाल होगा दोपहर 12:18 से दोपहर 1:52 तक। मुंबई दोपहर 12:36 से 2:08 तक। चंडीगढ़ दोपहर 12:19 से दोपहर 1:53 तक। लखनऊ दोपहर 12:03 से दोपहर 1:27 तक। भोपाल दोपहर 12:17 से दोपहर 1:50 तक। कोलकाता दोपहर पहले 11:33 से दोपहर 1:06 तक। अहमदाबाद दोपहर 12:36 से दोपहर 2:09 तक। और चेन्नई में राहुकाल होगा आज दोपहर 12:06 से दोपहर 1:38 तक। ये था कुछ शहरों का राहुकाल। और अब आज की यात्रा की शुभ दिशा क्या है, तो आज वो दिशा है दक्षिण पूर्व और दक्षिण। और आइए शुरू करते हैं सिलसिला राशिफल का। सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेष राशि की। मेष राशि वालों, आज लेखकों और कलाकारों के लिए समय अनुकूल है। आज आपकी कोई पुरानी पुस्तक प्रकाशित हो सकती है या उसका रास्ता खुल सकता है। इस राशि के स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन अच्छा है, पढ़ाई में मन लगेगा। आज भाइयों के बीच में प्रेम बढ़ेगा। दोस्तों के साथ आज बाहर समय बिताने का प्लान बनेगा। आपकी आर्थिक पक्ष आर्थिक पक्ष पहले की अपेक्षा मजबूत होगा। आज किसी रिश्तेदार से लंबी बात हो सकती है। नए बिजनेस की शुरुआत करना चाहते हैं तो आज का दिन शुभ है। माता पिता के आशीर्वाद से सारे काम आसानी से पूरे होंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रे और लकी नंबर है 8। वृष राशि वालों, आज आपका दिन बेहतरीन रहेगा। आज आप शारीरिक और मानसिक रूप से ठीक रहेंगे। इस राशि के आर्किटेक्चर के क्षेत्र से जुड़े लोगों के लिए आज का दिन सौगात लेकर आया है। आज आपके कामों की तारीफ हो सकती है, साथ ही प्रमोशन होने के चांसेस भी बन रहे हैं। सरकारी नौकरी में है तो आज ऐसी जगह ट्रांसफर होगा जहां से आपको अप डाउन करने में आसानी होगी। साथ ही पहले के अपेक्षा आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। आज जीवन साथी के साथ रिश्ते में मजबूती आएगी। आज आपके मन को शांति मिलेगी। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लू और लकी नंबर है 6। मिथुन राशि वालों, आज अपने विचारों को स्पष्टता से अभिव्यक्त करने की कोशिश करनी चाहिए। आप बेमिसाल विचारों से भरे हैं, लेकिन ये विचार अपना महत्व खो देंगे अगर आप उन्हें सही तरीके से व्यक्त न कर पाएं। जो बोलें धीरे और स्पष्टता के साथ बोलें। साथ ही इस बात पर ध्यान दें कि सुनने वाला व्यक्ति आपको अच्छी तरह से समझ पा रहा है या नहीं। पूरा प्रयास करें कि दूसरा व्यक्ति वही समझे जो आप कहना चाह रहे हैं। इससे आप अंत में बहुत सी परेशानियों से बच सकेंगे। लवमेट आज साथ में टाइम स्पेंड करेंगे। बेरोजगारों को आज रोजगार प्राप्त होगा। आज के लिए आपका लकी कलर है येलो और लकी नंबर है 1। कर्क राशि वालों, आज आप घर पर संतुष्टि भरा दिन बिताएंगे। साथ ही घर वालों का भरपूर प्यार आज देखने को मिलेगा। स्वादिष्ट भोजन का आनंद उठाएंगे। इस राशि के जो लोग किसी दूसरे के राज्य में व्यापार की शुरुआत करना चाहते हैं, आज का दिन उनके लिए अच्छा है। परिवार वालों का पूरा सपोर्ट मिलेगा। आज आपको किसी मल्टीनेशनल कंपनी से जॉब के ऑफर ईमेल के द्वारा आने की संभावना बन रही है। लवमेट्स के बीच रिश्तों में नजदीकियां बढ़ेंगी। आर्थिक पक्ष मजबूत होगा। आज के लिए आपका लकी कलर है नेवी ब्लू और लकी नंबर है 2। सिंह राशि वालों, आज आपका दिन ठीक ठाक रहेगा। अगर अपने व्यवहार पर काबू नहीं किया तो आज आपके हाथ में आए अवसर निकल जाएंगे, जिसके कारण आपका मन थोड़ा चिंतित रहेगा। आज लंबे समय से चल रही परेशानियों का हल निकलेगा। जीवन साथी के साथ समय बिताने से रिश्ते में नजदीकियां बढ़ेंगी। व्यापारियों के लिए दिन शुभ है। धन लाभ होने के आसार नजर आ रहे हैं। आज आपको सरकारी क्षेत्र से लाभ होने की संभावना है। आज के लिए आपका लकी कलर है पिंक और लकी नंबर है 5। कन्या राशि वालों, आज आपका दिन रचनात्मक कार्यों में रहेगा। हो सकता है आज आप किसी नए रचना की शुरुआत कर सकते हैं। संभव हो तो कार्य शाम होने से पहले ही संपन्न कर लें। इस राशि के जो लोग फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े हैं, आज उन्हें किसी शो में एक्टिंग करने का ऑफर आ सकता है। साथ ही पारिवारिक वातावरण खुशनुमा रहेगा, लेकिन मनोरंजन पर पैसे खर्च हो सकते हैं। आर्थिक स्थिति से आज का दिन लाभदायी रहेगा। लवमेट्स के साथ अपने दिल की बातें शेयर करें, मन को शांति मिलेगी। आज के लिए आपका लकी कलर है रेड और लकी नंबर है 3।
तुला राशि वालों, आज का दिन आपके लिए खुशियों की बौछार लेकर आया है। आज आप उन चीज़ों को ज़्यादा महत्व दीजिए जो आपके लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण है। साथ ही आपको अपने काम, परिवार और दोस्तों के बीच संतुलन बनाकर रखना चाहिए। ऐसा करने से आपके रिश्तों में संतुलन रहेगा। इस राशि के सरकारी टीचर्स के लिए आज का दिन अच्छा है। अगर जीवन साथी के साथ कुछ समय से किसी बात को लेकर अनबन चल रही है तो आज इस बात को सुलझाने के लिए दिन अच्छा है। पारिवारिक परेशानियों का निवारण होगा। आज के लिए आपका लकी कलर है ऑरेंज और लकी नंबर है 8। वृश्चिक राशि वालों, आज आपका दिन सामान्य रहेगा। आज आप खुद को काम के बोझ तले महसूस करेंगे। ये सारी परेशानियां घर और ऑफिस से रिलेटेड हो सकती हैं। बेहतर होगा आज शांत रहकर अपनी प्राथमिकता को पहल दीजिए। इस राशि के सरकारी विभागों से जुड़े लोगों के ऑफिस में काम का प्रेशर ज़्यादा होगा। अपने व्यवहार पर थोड़ी नरमी रखें, इससे आपके बिगड़ते काम बच जाएंगे। अगर आप अविवाहित हैं तो आज आपकी शादी के लिए कोई अच्छा ऑफर आ सकता है। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रीन और लकी नंबर है 9। धनु राशि वालों, आज आप आत्मविश्वास से भरपूर रहेंगे। आज आप आर्थिक स्थिति को देखते हुए भविष्य की प्लानिंग बना सकते हैं। आपकी मेहनत रंग लाएगी। इस राशि के स्टूडेंट्स अपने करियर को लेकर परेशान होंगे। बेहतर है अपने गुरु से परामर्श लें। अगर आप अपने व्यापार को किसी दूसरे राज्य में फैलाना चाहते हैं तो आज इस कार्य की शुरुआत करने के लिए दिन अच्छा है। आज अचानक आपके परिवार में किसी की तबीयत बिगड़ सकती है। परिवार वालों का ध्यान रखिए। आज के लिए आपका लकी कलर है सिल्वर और लकी नंबर है 6। मकर राशि वालों, आज आपका दिन अच्छा रहेगा। आज आपकी नम्रता और समझदारी आपके रिश्ते में आई खटास को दूर करेगी। आज आपके द्वारा कार्य में सफलता अवश्य मिलेगी। इस राशि के जो लोग विदेश जाकर नौकरी करना चाहते हैं उनको थोड़ा धैर्य रखने की जरूरत है। आज आपका पूरा दिन परिवार वालों के साथ बीतेगा। शाम को परिवार वालों के साथ डिनर का प्लान भी बन सकता है। अगर आप खेलकूद में रुचि रखते हैं तो आज आपको किसी कोच का फोन आ सकता है। आप भविष्य की तैयारी में जुट जाएंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है गोल्डन और लकी नंबर है 6। कुंभ राशि वालों, आज आपका ध्यान धार्मिक कार्यों में रहेगा। आज आपकी मुलाकात किसी खास राजनीतिक व्यक्ति से हो सकती है जिसका भविष्य में फायदा होगा। इस राशि के जो लोग व्यापार करते हैं आज वो अपने व्यापार को बढ़ाने के लिए किसी अच्छी कंपनी से डील फिक्स करेंगे। स्वास्थ्य पहले की अपेक्षा अच्छा रहेगा। अगर आप बेरोजगार हैं तो आज कोई नौकरी मिल सकती है। मेडिटेशन करने से स्वास्थ्य ठीक रहेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लैक और लकी नंबर है 5। मीन राशि वालों, आज आपकी कोई पुरानी मनोकामना पूर्ण होगी। इस राशि के बच्चे ज़्यादा मेहनत करेंगे तो भविष्य में सफलता अवश्य मिलेगी। आज अपने पिता से परामर्श लेंगे तो आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा। लवमेट्स को आज को आज रिंग गिफ्ट करेंगे। आज आपका आर्थिक पक्ष मजबूत होगा। महिलाओं के लिए दिन राहतपूर्ण रहने वाला है। छात्र अपने शिक्षक की बात मानेंगे। स्वास्थ्य आज पहले से अच्छा रहेगा। बाहर का खाना अवॉइड करें। आज के लिए आपका लकी कलर है लेमन ब्लू और लकी नंबर है 7। और अब बात उनकी जिनका जन्मदिन है। जिनका जन्मदिन है वो आज तुलसी के पत्तों का सेवन करें और जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है वो आज 10 बच्चों को मास्क बांटें तो साल भर सुख और सौभाग्य बढ़ता ही रहेगा। और आइए अब चलते हैं अंकों की रहस्यमयी दुनिया में। मूलांक 1 वालों अगर कोई नया व्यापार शुरू करना चाह रहे हैं तो उसके लिए समय अच्छा है। मूलांक 2, पैसों के लिहाज से दिन अच्छा रहेगा, आपको ये पैसे कमाने के मौके मिलेंगे। मूलांक 3, भाग्य का साथ मिलेगा। आर्थिक मामलों में आपको मनचाही सफलता प्राप्त होगी। मूलांक 4, आपका ध्यान अध्यात्म की तरफ रहेगा, किसी धार्मिक स्थल पर जाने की प्लानिंग करेंगे। मूलांक 5, अविवाहितों के लिए दिन अच्छा रहेगा, शादी के बेहतरीन रिश्ते आएंगे। मूलांक 6, ऑफिस में आज का काम रोज की तुलना में कम रहेगा, काम को आप पूरा करके घर पर जल्दी ही आएंगे। मूलांक 7, आज आपका मन उत्साह से पूर्ण रहेगा, आप काफी खुश बने रहेंगे। मूलांक 8, कार्यक्षेत्र में सफलता मिलेगी और आपको आगे बढ़ने के नए मौके मिलेंगे। मूलांक 9, बिजनेस करने वाले लोग जो भी प्लानिंग करेंगे उसमें आपको सफलता प्राप्त होगी। और अब चर्चा वास्तुशास्त्र की। वास्तुशास्त्र में आज हम बात करेंगे किसी को गिफ्ट देने या किसी से गिफ्ट मिलने के बारे में। बच्चे का बर्थडे हो, किसी की एनिवर्सरी हो या किसी को नौकरी में प्रमोशन मिला हो तो लोग घर पर या कहीं बाहर छोटी बड़ी पार्टी का आयोजन कर ही लेते हैं। ऐसे में स्वाभाविक है कि जिन्हें आप इनवाइट करते हैं या जो मेहमान आपके घर आते हैं वे कुछ न कुछ गिफ्ट लेकर आते हैं और आप भी कहीं जाते हैं तो गिफ्ट लेकर जाते हैं। ऐसे में किस तरह का गिफ्ट देना सबसे अच्छा होता है ये हम आपको बता देते हैं। मिट्टी से बनी कोई मूर्ति या कोई अन्य चीज़ गिफ्ट के रूप में पाना या किसी को उपहार में देना बहुत शुभ होता है। इससे अटका हुआ धन धीरे धीरे वापस मिलने लगता है और आमदनी में वृद्धि होती है। और अब आज के दिन की सबसे विशेष बात, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं, चलिए पहले आपको बता देता हूं, आज आश्विन कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि बुधवार का दिन है। सप्तमी तिथि आज का पूरा दिन पार करके देर रात 2:06 तक रहेगी। 2 सितंबर से श्राद्ध शुरू हो चुके हैं और 17 सितंबर तक चलेंगे। यहाँ रुकते हैं। जब हम पितरों की बात कर रहे हैं, हम श्राद्ध की बात कर रहे हैं, तो इस देश में एक घटना अभी कुछ समय पहले हुई। स्वर्गीय सुशांत सिंह राजपूत अब हमारे बीच नहीं है, जो एक बड़े ही मेधावी कलाकार थे और रंगमंच पर जिन्होंने अपनी कला की धाक जमाई थी। उनके गोलोकवास से जो कुछ भी परिस्थितियां भारत में उत्पन्न हुई, उससे मुंबई में बॉलीवुड का माफिया या मुंबई में वो लोग जो स्थापित हैं, आप उनको माफिया कहें, स्थापित व्यक्ति कहें, जो भी है, उनके बीच एक हलचल सी मच रही है लगातार। और अब जबकि देश की सरहद पर चारों तरफ शैतानी ताकतें अपने शोषणकारी षड्यंत्रों के अकुलाई चंगुल लिए खड़ी हैं, जब राष्ट्र की अर्थव्यवस्था लगातार पाताल की ओर जा रही है, जब कोरोना की महामारी चारों तरफ फैली हुई है, फिर भी अगर सबको इस बात में रुचि है कि सुशांत सिंह राजपूत की शहादत क्यों हुई, तो उस पर विचार करना एक कर्तव्य है। और हमारी कोशिश होगी कि हम इस कर्तव्य का अनुपालन करें। हम इस नाटक से जुड़े लगभग सभी पात्रों का एक एक कर, क्योंकि सभी अपना इस संसार में प्रत्येक व्यक्ति, हर व्यक्ति का अपना एक पात्र है। यह संसार एक नाटक है और इस नाटक में प्रत्येक व्यक्ति अपना अपना अभिनय करता है। भारत की जनपत्रिका में मुंबई जो अपार सरिता के तट पर स्थित है, वहां पर ये जो चलचित्र जगत है, जो ये माया जगत का माया जगत है, उस माया जगत में किसका आधिपत्य है, कौन उसका, ये जो कठपुतलियां नाच रही हैं, इन कठपुतलियों के पीछे इन्हें कौन नचा रहा है। रोज एक एक करके हम उठाएंगे पर्दा, चर्चा करेंगे इस नाटक में शामिल हर किरदार की जनपत्रिका की। कल से हम शुरू करेंगे पहली जनपत्रिका की। और ये जो शुरुआत हम कर रहे हैं, इसका उद्देश्य ये है कि समय और समय की मांग, इसको ध्यान में रखते हुए आज राष्ट्र की जन के परिप्रेक्ष्य में जिस चीज की आवश्यकता उत्पन्न हुई है उस पर पूरा पूरा ध्यान हम दे सकें और उसको उससे संबंधित जो भी राष्ट्र के हित का कार्य है उसके लिए अगर इस विद्या का प्रयोग हो सके तो एक श्रेयस्करी स्थिति बनेगी। आइए अब आगे चलते हैं। एक बार फिर पितरों की बात, बात श्राद्ध की। हमने आपसे कहा था कि श्राद्ध 17 सितंबर को समाप्त होंगे। चूंकि श्राद्ध कार्य दोपहर के समय किए जाते हैं और आज दोपहर के समय सप्तमी तिथि रहेगी, अतः आज उन लोगों का श्राद्ध किया जाएगा जिनका स्वर्गवास शुक्ल पक्ष या कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि को हुआ। इस दिन श्राद्ध करने वाले व्यक्ति को महान यज्ञों के बराबर पुण्य मिलता है और वह श्रेष्ठ विचारों का धनी होता है। अतः जिनके पूर्वजों का सप्तमी तिथि में श्राद्ध हुआ हो उन्हें आज के दिन श्राद्ध करके लाभ जरूर उठाना चाहिए। तो ये थी चर्चा सप्तमी श्राद्ध की। और अब बात आज पड़ने वाले योग और नक्षत्र की। आज शाम 6:16 तक हर्षण योग और दोपहर पहले 11:15 तक रवि योग रहेगा। हर्षण का अर्थ होता है खुशी, प्रसन्नता। अतः इस योग में किए गए कार्य खुशी ही प्रदान करते हैं। मुझे विश्वास है कि सुशांत सिंह राजपूत के संदर्भ में आज हमने जो निर्णय किया है, ये जो घोषणा की है और ये जो हम ज्योतिष के जरिए इस मामले से जुड़े, इस घटना से जुड़े सभी पात्रों की जन्मपत्रिका का जो उनकी डेट ऑफ बर्थ हमें प्राप्त है, उनका हम ज्योतिषीय विवेचन करेंगे तो निश्चय ही ये कार्य पूरे समाज के लिए और शहीद के घर वालों के लिए भी हर्ष प्रदान करने वाला होगा। हालांकि शहादत तो कभी हर्ष नहीं होती, लेकिन शहादत का दूसरा पहलू अगर देखें तो आज वो हमारे बीच नहीं है, लेकिन उनकी इस शहादत का नतीजा कितना विशाल है। और ये जो हर्षण योग में हमने ये घोषणा की है, जो निश्चय किया है, और हर्षण योग में जो ये हमने तय किया है कि रोज हम इसको, और ये जो अनाउंसमेंट किया है, ये निश्चित रूप से भारतीय जनमानस के लिए, फिल्म जगत के लिए, सभी के लिए और भारतवर्ष के लिए विशेष रूप से ये निश्चित रूप से आने वाले समय में ये कार्य हर्ष देने वाला होगा। और रवि योग बड़ा ही शुभ माना जाता है। निश्चित रूप से हमें विश्वास है कि रवि योग में 13 प्रकार के कुयोगों का, बुरे योगों का स्वतः ही विनाश हो जाता है। जो खराब चीजें हैं इनका स्वतः विनाश हो जाएगा। अतः रवि योग में किसी भी प्रकार के शुभ कार्य संपन्न किए जा सकते हैं। और एक शहीद के शहादत की विवेचना से शुभ और क्या हो सकता है, हम लोग जरूर करेंगे इसको। इसके अलावा आज दोपहर पहले 11:15 तक कृत्तिका नक्षत्र है। कृत्तिका नक्षत्र का स्वामी सूर्य है और सूर्य आत्मा का कारक है, आत्मा का कारक। उसके बाद रोहिणी नक्षत्र लग जाएगा जो कि अगले दिन दोपहर 1:39 तक रहेगा। रोहिणी नक्षत्र शुभ नक्षत्रों की श्रेणी में आता है। इसके स्वामी चंद्रमा है और चंद्रमा मनसा जातो, और पूरा फिल्म जगत चंद्रमा, चंद्रमा और चंद्रमा। उसमें शुक्र का भी समावेश है, उसमें शुक्र भी है। शुक्र से जनित भी कहानियां सब आ रही ना आपके सामने, वो सब शुक्र है। लेकिन मूलतः ये एक पटकथा है, ये एक चित्र है, ये एक चलचित्र है, ये एक मन की व्युत्पत्ति है। आपको बता दूं कि आकाशमंडल में कुल 27 नक्षत्र स्थित हैं। 27 नक्षत्रों में रोहिणी का चौथा स्थान है। इसका संबंध जामुन के पेड़ से बताया गया है और इसका प्रतीक चिन्ह बैलगाड़ी को माना जाता है। रोहिणी नक्षत्र के जातक बहुत ही सुंदर। यहाँ ये भी बता दूं कि ये जो इसके संदर्भ में, इस शहादत के संबंध में जो ये छानबीन चल रही है, ये बैलगाड़ी की रफ्तार से ही चलने वाली है, वो एक दिन में सॉल्व नहीं होगी। हालांकि 13 सितंबर से इस पर फर्क पड़ेगा, निश्चित रूप से फर्क पड़ेगा। 13 सितंबर को जैसे ही बृहस्पति वक्री से मार्गी होगा, इसकी चर्चा धीरे धीरे कम होने लगेगी, लेकिन जांच जारी रहेगी और जांच बैलगाड़ी की रफ्तार से भले ही चले, लेकिन चलेगी और अपनी मंजिल पर जरूर पहुंचेगी।
रोहिणी नक्षत्र के जातक बहुत ही सुंदर, बड़ी बड़ी आंखों वाले, तेजस्वी, पद प्रतिष्ठा से युक्त, संगीत कला में रुचि रखने वाले और मानसिक रूप से स्वस्थ होते हैं। तो ऐसे इस जांच से ऐसे लोग, तमाम ऐसे लोगों को लाभ प्राप्त होगा जो संगीत कला में रुचि रखते हों, जो अभिनय कला में रुचि रखते हों, जिनके सुंदर नेत्र हों, जिनका सुंदर रूप हो, ऐसे बहुत से लोगों के लिए मार्ग प्रशस्त हो जाएगा। रोहिणी नक्षत्र में जन्मे लोगों को आज जामुन के पेड़ को प्रणाम करना चाहिए, उसमें पानी डालना चाहिए और आज के दिन जो लोग रोहिणी नक्षत्र में पैदा हों उन्हें जामुन नहीं खाना चाहिए और जामुन के पेड़ को कोई क्षति नहीं पहुंचानी चाहिए। तो ये थी चर्चा हर्षण योग और रोहिणी नक्षत्र की। अब बात करेंगे रोहिणी नक्षत्र में पड़ने वाले सप्तमी श्राद्ध की। आश्विन कृष्ण पक्ष की सप्तमी के साथ ही आज रोहिणी नक्षत्र भी है। गरुड़ पुराण के अनुसार, हालांकि सुशांत का जो स्वर्गवास हुआ था वो सुशांत सिंह राजपूत का, वो दशमी तिथि में, उनकी तिथि दशमी होगी, तो उस हिसाब से आप देखिए तो आज सप्तमी है और 4 दिन बाद दशमी आने वाले। आप यकीन मानिए इन 4 दिनों में काफी अच्छा डेवलपमेंट होगा, जरूर उससे जुड़े काफी रहस्य खुलेंगे। और गरुड़ पुराण के अनुसार अपने पितरों की स्वर्गवास तिथि के अनुसार भी श्राद्ध के दौरान रोहिणी और कुछ अन्य खास नक्षत्रों में श्राद्ध करके आप विशेष लाभ पा सकते हैं। रोहिणी नक्षत्र के अनुसार श्राद्ध के दौरान आप कृत्तिका, मृगशिरा, आर्द्रा, पुनर्वसु, पुष्य, मघा, पूर्वा फाल्गुनी, हस्त, चित्रा, स्वाति, विशाखा, अनुराधा और मूल नक्षत्र में श्राद्ध करके भी लाभ उठा सकते हैं। रोहिणी नक्षत्र में श्राद्ध करके आप एक अच्छी संतान की प्राप्ति कर सकते हैं। श्राद्ध के दौरान इन नक्षत्रों से जुड़े वृक्षों की भी उपासना करनी चाहिए। हो सके तो उस नक्षत्र का वृक्ष भी लगाना चाहिए। आप हो सके तो श्राद्ध के दौरान उससे रिलेटेड नक्षत्र का हम आपको रोज बताते हैं, उसका वृक्ष जरूर लगाइए। तो ये थी चर्चा आज के दिन श्राद्ध की। तो और अब बात करेंगे भद्रा की। आपको बता दूं कि आज दोपहर 1:05 तक भद्रा रहेगी। ज्योतिष विज्ञान के अनुसार भद्रा अलग अलग 12 चंद्र राशियों के अनुसार तीनों लोक स्वर्ग, पृथ्वी और पाताल में घूमती रहती है। जिस दिन चंद्रमा मेष, वृष, मिथुन और वृश्चिक राशि में होता है तो उस दिन स्वर्गलोक की भद्रा होती है और आज चंद्रमा वृष राशि में है, लिहाजा स्वर्गलोक की भद्रा है। स्वर्गलोक की भद्रा के दौरान भद्रा का कोई प्रभाव पृथ्वीलोक पर पड़ने वाले लोगों पर नहीं पड़ता। इस समय सभी शुभ काम किए जा सकते हैं। तो ये थी चर्चा भद्रा की। अब बात करेंगे आज किए जाने वाले खास उपायों की। यहाँ एक महत्वपूर्ण बात बता दूं कि आज की ग्रह और नक्षत्र स्थिति के अनुसार सभी लोग ये उपाय करके लाभ उठा सकते हैं। अगर कड़ी मेहनत के बावजूद आपको कार्यस्थल पर उचित मान सम्मान नहीं मिल पा रहा है, किसी को आपके काम की कदर नहीं है, तो आज आपको सूर्यदेव को जल अर्पित करना चाहिए और 21 बार गायत्री मंत्र का पाठ करना चाहिए। गायत्री मंत्र इस प्रकार है: ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। आज के दिन ऐसा करने से आपको कार्यस्थल पर उचित मान सम्मान मिलेगा और लोग आपके काम की कदर करने लगेंगे।
अगर आप अपने नेतृत्व क्षमता का विकास करना चाहते हैं तो आज आपको सूर्यदेव को जल अर्पित करना चाहिए। साथ ही किसी जरूरतमंद को कुछ मीठा खिलाना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके अंदर नेतृत्व क्षमता का विकास होगा। अगर आप करियर में अपनी तरक्की को लेकर परेशान हैं तो इसके लिए आज के दिन आपको सूर्यदेव को प्रणाम करके इस मंत्र का 108 बार जाप करना चाहिए। मंत्र है ओम ह्रांग ह्रीं ह्रौं सह सूर्याय नमः। आपको करियर में खूब तरक्की मिलेगी। अगर आप एक सुंदर स्वस्थ जीवन पाना चाहते हैं तो आज आपको जामुन का पेड़ लगाना चाहिए और उसकी जड़ में पानी डालना चाहिए। अगर कुछ दिनों से आपकी माता का स्वास्थ्य ठीक नहीं चल रहा है तो आज शिवलिंग में, शिव मंदिर में शिवलिंग में जल मिलाकर दूध अर्पित करें। आपका जीवन साथी हर चीज को शक की नजर से देखता है तो आज उनके हाथों से मोती दान करा दीजिए। और अगर आपके ऊपर काम का भार बहुत है तो आज दो मुखी रुद्राक्ष धारण करिए। अगर आपके घर में जल्द ही कोई मांगलिक कार्यक्रम होने वाला है तो आप उसकी सफलता सुनिश्चित करना चाहते हैं, शिव मंदिर में अपने हाथ के बराबर लंबा सफेद सूत का धागा भेंट करिए। अगर आप अपने कार्यों की सफलता को लेकर घबराते हैं तो अपनी माता से आशीर्वाद के रूप में एक मुट्ठी आज लेकर उन्हें सफेद रंग के कॉटन के कपड़े की पोटली में बांधकर अपने पास रख लीजिए। अगर आपके घर में बहस का माहौल बना रहता है तो आज सफेद रंग का कपड़ा मंदिर में दान करिए। अगर आप ऑफिस में अपनी मेहनत का लोहा मनवाना चाहते हैं तो आज बैलगाड़ी या बैलगाड़ी के चित्र को प्रणाम करिए। अगर आप अपने घर की सुख समृद्धि बनाए रखना चाहते हैं तो मंदिर में दूध का दान करिए। देखो, ये सारी चर्चा थी रोहिणी नक्षत्र सप्तमी श्राद्ध की। उम्मीद है कि आप इस खास चर्चा का लाभ जरूर उठाएंगे। देखो, दशमी तिथि को सुशांत सिंह जी का श्राद्ध होगा, मतलब उनकी तिथि होगी। और ये ध्यान रहे कि हम इस बीच आपको उसके पहले हम रोज रोज इसकी चर्चा करेंगे, क्योंकि अब ये चर्चा एक अनिवार्य चर्चा बन गई है। और आइए अब चलते हैं और बात करते हैं कि आज तीर्थ क्या है, तीर्थ स्थल पर किस तीर्थ पर चलना है, कहाँ आपको दर्शन कराने हैं। और पितर पक्ष में है तो पितर पक्ष में आज हम चलेंगे नासिक। यहाँ पर गोदावरी नदी पर बने घाटों पर पितरों का श्राद्ध करने से बड़ा पुण्य प्राप्त होता है। इसकी बड़ी वजह यह है कि कपालेश्वर मंदिर, जहां नंदी भगवान शिव के सामने न होकर मंदिर में पास ही बैठते हैं, दरअसल ब्रह्मा का एक शीश काटने के बाद वो भैरव जी का वहीं पर कपाल छूट गया था, ऐसा कहते हैं। तो गोदावरी में जो रामकुंड है वहां पर जाकर के अगर आप तर्पण करते हैं तो आपको निश्चित रूप से आपके पितरों को आनंद मंगल हो जाता है। तो इसलिए आप वहां अगर नहीं जा सकते तो आप घर बैठे ही गोदावरी के इस जल का दर्शन कीजिए और अपने पितरों को स्मरण करिए और घर में जो भी जल है उससे श्राद्ध करिए। और अब बात अवार्ड ऑफ the day की। आज नौवीं तिथि को, आज 9 सितंबर को शुद्ध आश्विन कृष्ण पक्ष की सप्तमी है। सप्तमी में खजूर नहीं खाना चाहिए। आज रात 2:06 तक सप्तमी रहेगी, फिर अष्टमी लग जाएगी जो अगली रात 3:35 तक रहेगी। अष्टमी में नारियल नहीं खाना। इस तरह तिथि का समय जानकर आप अपने खाना पीना व्यवस्थित कर सकते हैं। बाकी आप कुछ भी खाइए पीजिए, मौज कीजिए। और चलते चलते मैं आपको बता दूं कि कल की शुभ दिशा क्या है। तो कल की शुभ दिशा है दक्षिण और दक्षिण पश्चिम, दक्षिण और दक्षिण पश्चिम। और अब सावधान कोरोना, ओम नमो नृसिंहाय हिरण्यकश्यप वक्षस्थल विदारणाय त्रिभुवन व्यापकाय कृमि विष विषाणु कुलोन्मूलनाय स्तंभोद्भवाय समस्त दोषान हर हर विसर विसर पच पच हन हन कंपय कंपय मथ मथ ह्रीं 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 फट फट ठा ठा एहि एहि रुद्र आज्ञापयति स्वाहा। और अब वक्त है आज की टिप ऑफ the day का। आज पानी की बोतल साथ रखें, सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी। और अपना राशिफल जानने के लिए लॉग ऑन करें www.indiatv.in और मुझसे व्यक्तिगत संपर्क करने के लिए फ़ोन करें 01244721000 और 9971000226। bhavishyavani में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।